नमस्कार, मैं डोक्टर अरॉन कुमार गोयल, मैं आक्स सुपर स्पेशालिटी हॉस्पेटल वैशाली और पडपडगंच में ब्रेस्ट कैंसर और जी आई कैंसर की फील्ड में डिरेक्टर हूँ और मैं कैंसर सजरी विभाग में हूँ आज मैं आपसे गॉल ब्लाडर कैंसर के बारे में कुछ बात करना चाहता हूँ गॉल ब्लाडर कैंसर यानि पित की थैली का कैंसर जैसा आप जानते हैं कि कोई भी कैंसर एक सेल्स के बिना लिमिट या अन कंट्रोल बढ़ने की वज़े से होता है और वही चीज जब गॉल ब्लैडर के अंदर होती है तो गॉल ब्लैडर का कैंसर बनता है गॉल ब्लैडर कैंसर उत्तर भारत के एक common cancers में से है और इसमें एक जो बहुत important factor या cause है वो है गॉल स्टोन्स या पित की थैली की पत्री सौ में से 95 गॉल ब्लैडर कैंसर की cases में पित की थैली में पत्री की समस्या होती है गॉल ब्लैडर कैंसर के जो मरीज जब उनमें symptoms होते हैं तो पेट में दर्द, भूख कम लगना, वजन गिरना, पीलिया इत्यादी होते हैं और ऐसे काफी cases में बिमारी थोड़ा बढ़ी वे मिलती है तो इस बिमारी को हम लोग जल्दी कैसे पकड़ सकते हैं तो उसका एक तरीका ऐसा है कि जब लोगों को गॉल ब्लैडर में पत्री के लिए जाच की जाती है तो ऐसे काफी cases में क्या होता है पित की थैली में बोलते हैं कि वॉल उसकी जो है पित की थैली की वॉल मोटी हो गई है या कहीं localized thickening है ऐसे cases में गॉल ब्लैडर कैंसर का शक करने से हम लोग कैंसर को जल्दी पकड़ सकते हैं तो उसमें अच्छा यह होता है कि जब operation किया जाए उसी time पर उसी वक्त पर पित की थैली की बायपसी की जाच करा ली जाए जिसे कहते हैं frozen section examination अगर frozen section examination पर कैंसर पकड़ में आता है तो same sitting में उसी बेहोशी के अंदर मरीज का cancer का operation भी किया जा सकता है कुछ cases होते हैं जिसमें गॉल ब्लैडर का removal किया गया है पत्री के लिए और उसके बाद pathologist report देता है कि गॉल ब्लैडर में cancer है इसे हम लोग कहते हैं incidentally detected गॉल ब्लैडर cancer और ऐसे ज़्यादतर cases में cancer के लिए हमें दुबारा operation करना पड़ता है जब ये cancer का operation किया जाता है तो कुछ गांठे या lymph nodes होती हैं उन्हें निकालते हैं और liver का वो हिस्सा जो गॉल ब्लैडर से जुड़ा होता है उसको निकाला जाता है ये operation करने से गॉल ब्लैडर cancer में cure की बहुत अच्छे chance मिल सकते हैं तो इसलिए हम सब लोगों का ये जिम्मेदारी बनती है कि जब भी गॉल ब्लैडर cancer का शक किया जाए तो उसको उसी टाइम पे जाच की जाए operation के दौरान और उसका proper इलाज किया जाए ये surgery काफी safe है लेकिन ये cancer विशेशग्यों के हाथ में ही होनी चाहिए अगर operation के बाद में ये लगता है कि बिमारी थोड़ी जादा है तो कुछ मरीदों में operation के अलावा कीमो तेरेपी या रेडियो तेरेपी की जौरत हो सकती है तो मैं यही कहूँगा कि गॉल बैडर cancer के बाले में जो पुरानी धारना थी कि एक बहुत ही खराब और ला इलाज बिमारी है वो सच नहीं है इस बिमारी को अगर हम जल्दी पकड़ सकते हैं तो सही इलाज करके बहुत अच्छे तरह से इसको हम ठीक कर सकते हैं और क्योर की जो percentage है success rate है वो बहुत हाई है तो मैं यही कहूँगा कि गॉल ब्लैडर कैंसर से डरें ना इसका सामना करें और जाद अगर हम प्रॉपर तरीके से सही जगे पर इलाज कराते हैं तो सफलता मिलने की बहुत अच्छी संभावना है धन्यवाद